हाई गाईज दिस इस हितेश एन्यों वाचिंग मिस्टर टेकी और आज हम इस वीडियो में अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं पोट के तरफ से न्यूली लॉंच स्मार्ट वाच की जो है बोट स्टॉंग जो अभी 29 अवक्टोबर को लॉंच हुई थी फ्लिप कार्ट पे फॉर वन ट्रिपल नाइन और हमें आज डिलेवर हो चुकी है फर्स्ट अफ नवेंबर को तो चलिए इसकी अन्बॉक्सिंग करत हैं हम इस वाच की अन्बॉक्सिंग के अ का अ अ तो ये है बोट की नई वाच जो है वाच स्ट्रॉम जो अभी हाली में 29th of October को लाउंच हुई है हमने उसी दिन ही ओडर की थी और आज 1 नमेंबर को हमें ये डिलेवर हो चुकी है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 5 मीटर तक वाटर असिस्टंस है कॉल और टेक्स नोटिफिकेशन से विध वाइबरेशन अलर्ट मल्टिपल स्पोर्ट स्पोर्स आपको मिलेंगे प्लस यहाँ पर साइकल ट्रेकर है और यह सारी चीज़ी आपको मिलती है सेडिंटरी अलर्ट कैलरी स्टेप्स ट्रेकर कंपेटिबलिटी विध आईवस और अंड्रोइड है फाइंड माइफोन का आपको इसमें फीचर मिलता है 1.3 इंच की फुल टच स्क्रीन है यहाँ पर 2.5 डी काउफ ग्लास जिसमें आपको मिलेगा मल्टिपल वाच फेज़ेस है प्लस यहाँ पर मुजिक कंट्रोल है तो हमने यह ब्लू कलर में ओर्डर की है यह ब्लू और ब्लैक दो वेरियंट्स में अवलेबल है चलिए इसकी अन्बॉक्सिंग हम कर लेते हैं यह हमें यहाँ पर ऐसे पहले यहाँ पर यह है वारंटी कार्ड वन इयर की हमें इसमें ओफिशल वारंटी देखने को मिलती है यह है पोर्ट के दूसरे प्रोडक्स उसका कुछ लीफलेट प्लस यहाँ पर यह है यह पोर्ट वाच कैसे हम इसे एप में कनेक कर सकते है कैसे हमें इसे turn on करना है तो चलिए इसके first impression देख लेते हैं और यहाँ पर है इसके लिए एक USB charging cable हमें एक USB इसमें charger देखने को मिलता है देख सकते हैं हमें इसमें ये magnetic charger देखने को मिलता है जो काफी अच्छा है प्लस इसमें USB से connect करना है तो हम अभी ये watch को remove कर देते हैं काफी अच्छी packaging से ये दिया हुआ है ये देख सकते हैं आप ये है boat की smart watch हम इसका ये peel remove कर देते हैं और इसे हम first time के लिए on कर देते हैं ये on नहीं हो रही आई थिंग ये charge नहीं है तो हम इसे चेक करते हैं ये charge होना चाहिए तो हम इसे charge कर लेते हैं इन watch को setup कर लेते हैं उसके बाद आपसे मिलते हैं तो हमने इस watch को भी charge कर लिया है तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है watch ये काफी अच्छी watch है और यहाँ पर touch response भी काफी अच्छा है प्लस यहाँ पर ये सारी details आपको दी हुई है तो हम इस watch का अच्छी से 2-3 दिन यूज़ करेंगे और सारी details आपको initial review में देंगे तो ये थी इस watch की unboxing गाइस चैनल को subscribe कर लिजेगा इसका review जल्दी अपलोड हूँ है मिलते हैं अगली वीडियो में तो गाइस ये थी इस watch की unboxing और initial impressions ये watch काफी अच्छी है 2000 रुपीज में जैसी वोट की तरफ से पहली smart watch है तो हम इसका पूरा review भी करेंगे और वो कुछ टैम बाद चैनल में upload होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग हो तो वीडियो को like कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें ताकि आप इस watch का पूरा review देख पाए तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में Till then, bye bye